चलिए बच्चों एक क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। ये डॉट प्रोडक्ट का यूज़ करने का एक क्वेश्चन है, ठीक है। इसमें क्या है, आप एक बार पॉज करके वीडियो क्वेश्चन देख लीजिए। तो क्वेश्चन कहता है कि ए और बी दो वेक्टर्स हैं, दो नॉन जीरो वेक्टर्स हैं, ठीक है, जीरो नहीं है वेक्टर्स, और शो करना है कि A plus B and A minus B are perpendicular. तो जैसा कि हमने प्रॉपर्टीज ऑफ डॉट प्रोडक्ट में देखा था कि दो वेक्टर्स यदि परपेंडिकुलर हैं तो उनका डॉट प्रोडक्ट जीरो होता है। तो हमें क्या प्रूव करना है कि A plus B dot A minus B is zero, ठीक है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, ए प्लस बी वेक्टर निकालेंगे। ए वेक्टर क्या हुआ है, ठीक है, लिख देंगे थोड़ा सा गिवन ए वेक्टर, जो इन्फॉर्मेशन दी हुई है उसको हम यदि कोट कर रहे हैं अपने सॉल्यूशन में तो पहले गिवन लिख देते हैं एक बार ना। तो A vector is equal to five I cap minus J cap minus three K cap and B vector is equal to much I cap plus three J cap minus five K cap, ठीक है, इतना है। और हमें निकालना क्या था, ए प्लस बी और ए माइनस बी, इनका फिर देखना है कि इनका डॉट प्रोडक्ट जीरो आना चाहिए, तभी परपेंडिकुलर प्रूव होंगे। तो A vector plus B vector क्या हो गया, आप पहले ये वैल्यू लिखेंगे, फिर से प्लस लाएंगे और बी की वैल्यू लिखेंगे एग्जाम के अंदर, ठीक है। बट सिंस हम थोड़ा टाइम सेव करके चलते हैं ताकि आप लोगों का कम टाइम लगे, जो ऑब्वियस चीज़ें हैं उसको मैं लिखने की, लिखने के लिए अवॉइड करता हूँ, लेकिन आपको साथ में ये भी समझाता हूँ कि एग्ज़ाम में आपको हर स्टेप लिख के चलना है, कोई भी चीज़ ऐसी ओमिट नहीं करनी है, ठीक है जी। तो इन दोनों का ऐड क्या हो जाएगा, सिक्स आई कैप, ठीक है, माइनस जे और plus three J plus two J cap minus eight K cap. Similarly A vector minus B vector क्या हो जाएगा बच्चों, five minus one four I cap और माइनस फोर जे कैप और टू के कैप, ठीक है जी। ये वैल्यू मिल गई मुझे A plus B and A minus B vectors की। नाउ लिखेंगे टेकिंग डॉट प्रोडक्ट्स, है ना, taking dot product dot dot product, ठीक है। तो A plus B vector dot A minus B vector, ठीक है। फिर यहाँ वैल्यू लिखेंगे एक बार, तो six I cap plus two J cap minus eight K cap dot four I cap minus four J cap plus two K cap, ठीक है जी। और ये वैल्यू कितनी आएगी, सिक्स फोर जा ट्वेंटी फोर, फोर टू जा एट और एट टू जा सिक्सटीन, ये हो गया जीरो। फिर आप लिखेंगे सिंस Dot product of A plus B and A minus B is zero, B, uh, while A plus B and A minus B both are non-zero vectors, therefore angle between A plus B and A minus B is zero. ये आप लिख के आएंगे एग्जाम में, ठीक है जी। तो जो मैं बोल रहा हूँ उसमें ध्यान देना बच्चों, don't take it for granted, exam में आपको लिख कर आना पड़ेगा वरना मार्क्स कट जाएंगे, ठीक है। यहाँ मैं रिडंडेंट हो जाएगा, लिखने के लिए जरूरत नहीं है, आपको बोल दिया आप समझ गए, ठीक है। तो एग्जाम में आप लिख के आएंगे कि since dot product of A plus B and A minus B zero and A plus B and A minus B are non zero vectors, hence it proves that angle between A plus B and A minus B is 90 degree. Okay जी बच्चों, ये एक और बहुत बढ़िया क्वेश्चन है जो कि डॉट प्रोडक्ट का, आ, यूज़ हमें समझाएगा कि किस तरीके से हम डॉट प्रोडक्ट को अलग-अलग सिचुएशंस में अलग-अलग क्वेश्चंस को सॉल्व करने में यूज़ कर सकते हैं। एक बार वीडियो को पॉज करके अच्छे से क्वेश्चन को समझ लीजिए, और मैं एडवाइस करूंगा कि एक बार इस क्वेश्चन को, वीडियो को पॉज करके इस क्वेश्चन को खुद से करने की कोशिश कीजिए। जो भी आपने अभी थ्योरी पढ़ी खुद से करने की कोशिश कीजिए, उसके बाद आप सॉल्यूशन पे आइए, ठीक है। तो देखिए सॉल्यूशन देखते हैं। क्वेश्चन क्या कहता है कि यदि ए आपको ना बोला गया है कि mod of A minus B की वैल्यू निकालनी है, यदि मॉड ऑफ ए दिया है यानी A is equal to two and B is equal to four, ठीक है, sorry B is equal to three, तो ए और बी की वैल्यू दी हुई है और A vector dot B vector का दिया हुआ वैल्यू फोर है। तो बोला गया है कि what is the value of magnitude of A vector minus B vector, ठीक है जी। आपको याद होगा मैंने बताया था कि यदि ए वेक्टर को खुद से डॉट प्रोडक्ट करते हैं तो आता है A square which is also equal to mod of A vector का स्क्वायर, क्योंकि ए, ए को क्या ले सकता हूँ mod A, if you remember A is equal to mod of A vector, ये चीज़ आपको पता होनी चाहिए, ठीक है। मॉड ऑफ ए को मैं ए ले सकता हूँ, तो A vector dot A vector is equal to A square मतलब क्या हो गया मॉड ऑफ ए स्क्वायर, ठीक है। अब यहाँ पर mod of A minus B की वैल्यू निकालनी है मुझे, मैं इसको हटा रहा हूँ मुझे, ठीक है। चलिए mod of A minus B की वैल्यू निकालनी है, तो what I will do, इसका मैं स्क्वायर करूँगा, ठीक है। तो इसका स्क्वायर क्या हो गया एक तरह से A vector minus B vector, ठीक है, dot product of A vector minus B vector, समझ आई? क्योंकि किसी भी नंबर का स्क्वायर मैंने आपको बताया था जब मैं आपको थ्योरी पार्ट कवर कर रहा था कि मॉड ऑफ एनी नंबर का स्क्वायर is equal to, अ, उसके करस्पॉन्डिंग दोनों वेक्टर्स का डॉट प्रोडक्ट, जैसे A square is equal to A vector dot A vector, so similarly mod of A vector minus B vector का square is A vector minus B vector dot A vector minus B vector, ठीक है जी। इसको एक्सपेंड करूंगा तो क्या होगा, A vector dot A vector होगा, A vector dot A vector होगा, फिर A vector dot minus B vector, तो हो गया minus of A vector dot B vector, similarly minus B और डॉट ए वेक्टर, तो minus B dot A vector और माइनस माइनस प्लस हो गया, और बी वेक्टर का डॉट प्रोडक्ट बी वेक्टर से, तो B vector dot B vector, ठीक है। अब यहाँ आपके ही देखो सारे कॉन्सेप्ट यूज होने हैं। A vector dot A vector क्या होगा, A into A into cos zero, क्योंकि ए और ए के बीच में एंगल जीरो होगा, तो कॉस जीरो होता है वन, तो ए डॉट ए ये हो गया ए स्क्वायर ना, ये आपको कई बार बता, बता चुका हूँ अभी तक मैं, तो ये हो गया ए स्क्वायर। और ए डॉट बी और बी डॉट ए एक ही बात है, because dot product of vectors is commutative, तो A dot B is equal to B dot A, तो ये हो गया minus two of A vector dot B vector, और B vector dot B vector is again B square, simple. और ए की वैल्यू आपको दी है टू, बी की वैल्यू दी है थ्री, तो ए स्क्वायर हो गया फोर और बी स्क्वायर कितना हो गया नाइन, ठीक है जी। बचा ये minus two into A dot B, तो minus two which is scalar, right. A dot B की वैल्यू कितनी दी है बच्चों, फोर दी हुई है, तो ये भी काम हो गया है ना, तो हो गया ये फोर। तो टोटल वैल्यू मिल, मिल गई मुझे nine plus four thirteen minus eight, तो थर्टीन माइनस एट is five. तो A, A vector minus B vector का मॉड का स्क्वायर आ रहा है five. This implies that mod of A vector minus B vector कितना आएगा बच्चों, स्क्वायर रूट ऑफ फाइव, ठीक है। This is the required answer. यहाँ आपके कितने कॉन्सेप्ट यूज हो गए आप देखिए ध्यान से, ए डॉट ए का कॉन्सेप्ट यूज हो गया, ये सबसे बड़ा कॉन्सेप्ट यूज हो गया, ठीक है, ये यूज हो गया, कम्यूटेटिव लॉ यूज हो गया। तो छोटे छोटे कॉन्सेप्ट हैं जो हम डिस्कस कर चुके हैं, उनका यूज दिखाने का ये बहुत बढ़िया एग्जाम्पल। चलिए बच्चों, एक बहुत ही इंपॉर्टेंट डेरिवेशन या एक बहुत ही इंपॉर्टेंट फॉर्मूला बोलना चाहिए आप लोगों को दिखाता हूँ। देखिए ये काफ़ी हैंडी रहेगा, आपको प्रॉब्लम सॉल्व करने में बड़ा मज़ा आएगा। A vector plus B vector dot product with A vector minus B vector, इसका क्या शॉर्ट फॉर्म क्या हो सकता है, क्या एक फॉर्मूला बन सकता है ये? देखिए A vector dot A vector यानी A square, A vector dot B vector with minus sign, तो A vector dot B vector, फिर यहाँ ये B vector dot A vector तो प्लस का B vector dot A vector, फिर माइनस का B square B vector dot minus का B vector dot B vector, तो माइनस बी स्क्वायर हो गया, क्योंकि B vector dot B vector is B square, है ना। तो अब ये ए डॉट बी है, ये, ये भी ए डॉट बी ही है, क्योंकि vector is dot product of vectors is commutative. तो ये वैल्यू और ये वैल्यू इक्वल है, minus sign plus sign cancel out हो गया। क्या रह गया मेरे पास, A square minus B square. देखिए ये बड़ा ही गजब का फॉर्मूला बन के आ गया। अब अभी तक आपने क्या पढ़ा था, A square minus B square is A plus B into A minus B, ये सॉरी ए माइनस बी, ये आपने स्केलर में पढ़ा था नंबर्स के लिए कि A square minus B square is A plus B into A minus B, ये आप, अ, लोअर क्लासेस में पढ़ते, जूनियर क्लासेस में पढ़ते हुए आ रहे हैं, ठीक है।
अब हमने क्या फॉर्मूला देख लिया कि A square minus B square is equal to A vector plus B vector dot A vector minus B vector. जब भी आप इस तरीके का कुछ देखोगे, ठीक है जी, उसको सीधे क्या लिख दोगे, A square minus B square. ये बड़ा ही इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है। अब इस पर बेस्ड एक क्वेश्चन है बच्चों, तो बच्चों ये है वो question, if A vector is a unit vector and x vector minus A vector dot x vector plus A vector is equal to eight, find mod of x. ठीक है जी, तो अब ये जो फॉर्मूला है ना, ये जो क्वेश्चन है ना, ये इस फॉर्मूले बेस्ड आ गया सीधे सीधे, A vector plus B vector dot A vector minus B vector is equal to A square minus B square. तो क्या हम इसको यहाँ यूज़ कर सकते हैं? कर सकते हैं, देखिए, लेकिन एग्जाम में मैं आपको रिकमेंड करूँगा आपकी पूरा एक्सपेंड करके करिए, बोर्ड के एग्जाम में, CBSE में, ठीक है। लेकिन यदि ये आपको किसी बड़े प्रॉब्लम में बीच में जरूरत पड़ गई तो इस फॉर्मूले को यूज़ कर सकते हैं। तो उसको तरीका बताता हूँ कैसे यूज़ करते हैं। देखिए इस वैल्यू को आप क्या ले सकते हो, x square minus A square is equal to eight directly, और A is a unit vector, तो ए का मैग्नीट्यूड या ए वैल्यू कितनी हुई, वन हुई, ठीक है। This implies that ये क्या हो गया, x square minus one is equal to eight, और this implies that x square is equal to nine. अब मॉड की बात की जा रही है तो मॉड हमेशा पॉजिटिव होगा। वैसे क्या होता है, एक्स स्क्वायर is nine है तो x is equal to plus minus three, but since it is modulus, ठीक है, लिखने की जरूरत नहीं है, आप समझ गए ना। Since mod of x vector पूछा है तो mod of x vector is equal to x is equal to three, simple. एक स्टेप का क्वेश्चन हो गया। यदि ये फॉर्मूला लगाते हैं आप तो ये फॉर्मूला लगाते हैं, नहीं भी लगाते हैं तो आप इसको एक्सपेंड करेंगे, जैसे मैंने इसको किया था एक्सपेंड, तो भी आप इजीली कर सकते हैं। मगर यदि आप बड़ा क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हैं, उसमें छोटी जगह कहीं जरूरत पड़ गई तो उसको आप कैलकुलेशन के लिए ये चीज़, ये फॉर्मूला यूज़ करके चलेंगे। ये बहुत ही अच्छा फॉर्मूला है बच्चों, this is good formula. A vector plus B vector dot A vector minus B vector is equal to A square minus B square. ठीक है जी बच्चों, ये एक क्वेश्चन है, find the angle between the vectors I minus two J plus three K and three I minus two J plus K. Again इसमें भी हम डॉट प्रोडक्ट का यूज़ करेंगे। कैसे करेंगे, देखिए आपको याद होगा एक फॉर्मूला लिखाया था, cos theta is equal to A vector dot B vector divided by magnitude of A vector into magnitude of B vector. ठीक है जी, तो यहाँ ए वेक्टर क्या दिया हुआ है बच्चों, ए वेक्टर दिया हुआ है I minus two J plus three K, I minus two J plus three K cap, और बी वेक्टर बच्चों दिया हुआ है three i minus two j plus k cap. ठीक है बच्चों, ये हमें दो वेक्टर्स दिए हुए हैं। तो क्या करेंगे बच्चों, पहले ए डॉट बी करेंगे, तो A vector dot B vector क्या मिलेगा, क्या होता है वन इंटू थ्री, पता है ना आपको, A one B one plus A two B two plus A three B three, उस फॉर्मूले का यूज़ करेंगे तो three plus four plus three आ गया टेन। ठीक है जी, मॉड ऑफ ए वेक्टर क्या होगा बच्चों, square root of coefficients of I J and K, तो थ्री थ्री या नाइन वन टेन फोर्टीन, तो स्क्वायर रूट ऑफ फोर्टीन। मैं थोड़ा क्विकली लिख रहा हूँ just to make you question understand the question, लेकिन आप बोर्ड एग्जाम में स्टेप बाय स्टेप लिखना, जो स्टेप मैं कई बार बता चुका हूँ उनको मैं रिपीट नहीं कर रहा हूँ, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि आप भी बोर्ड एग्जाम में ऐसे ही लिख देंगे डायरेक्ट ना, आपको प्रॉपर फॉर्मूले के साथ लिखना पड़ेगा स्टेप बाय स्टेप। इसका मॉड भी रूट फोर्टीन ही आएगा। हाँ, तो थ्री थ्री का थ्री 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 का square nine plus two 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 का square four, nine plus four thirteen plus one का स्क्वायर वन, तो फोर्टीन। ठीक है, now therefore cos theta क्या हो गया, ten divided by under root of fourteen under root of fourteen, तो हो गया टेन बाई फोर्टीन या टेन बाई फोर्टीन या फाइव बाई सेवन। ठीक है जी, this implies that theta कितना हो गया, थीटा हो गया cos inverse five by seven. ठीक है जी, this is the required result. तो आइए बच्चों, डॉट प्रोडक्ट की सीरीज में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट होता है Projection of a Vector का। तो अभी तक हमने डॉट प्रोडक्ट के कई सारे यूज देखे और उन पर बेस्ड प्रॉब्लम भी सॉल्व की। अब हम लोग देखेंगे कि what is the Projection of a Vector। तो Projection of a Vector में बच्चों आपको क्या करना पड़ेगा, एक वेक्टर का दूसरे वेक्टर के ऊपर प्रोजेक्शन निकालना होगा। ठीक है, आइए देखते हैं कैसे करते हैं इसको। तो पहले तो हम समझेंगे थोड़ा सा कि प्रोजेक्शन किसे कहते हैं और फिर प्रोजेक्शन कैसे निकालते हैं। तो एक छोटा सा कंस्ट्रक्शन कर लेते हैं, दो वेक्टर्स ले लेते हैं। चलिए, तो एक वेक्टर मान लीजिए ये हो गया, ठीक है जी, और एक दूसरा वेक्टर ये हो गया। ठीक है जी, ये दो वेक्टर्स मैंने ले लिए। अब इन दो वेक्टर्स में मैंने मान लीजिए इस वेक्टर को नाम दे दिया ए वेक्टर और ये है बी वेक्टर। ठीक है जी, ये बी वेक्टर हो गया। तो मैं प्रोजेक्शन को समझाने के लिए क्या करता हूँ बच्चों, एक छोटा सा परपेंडिकुलर ए के टर्मिनल से बी वेक्टर पर ड्रॉ करता हूँ। देखिए मैं, मैंने क्या किया, ए वेक्टर के टर्मिनल से बी वेक्टर पर एक परपेंडिकुलर ड्रॉ कर दिया, ये परपेंडिकुलर है। ठीक है, अच्छा, और ए वेक्टर और बी वेक्टर के बीच में जो एंगल है वो थीटा है, ये आपको प्रोवाइडेड होगा। ठीक है, और नहीं भी प्रोवाइड, प्रोवाइडेड होगा तो आपको सिंस ए वेक्टर और बी वेक्टर मिल जाएंगे तो डॉट प्रोडक्ट का यूज़ करके आप एंगल निकाल सकते हो, ठीक है जी। वैसे एंगल की डायरेक्ट जरूरत पड़ेगी नहीं, जो हम फॉर्मूला करने जा रहे हैं लर्न, जो फॉर्मूला हम देखने जा रहे हैं उसमें एंगल की जरूरत पड़ेगी नहीं, बट आपको समझाने के लिए बता रहा हूँ कि मान लीजिए दो वेक्टर्स हैं ए और बी, उनके बीच में एंगल थीटा है, और मैंने यदि ए वेक्टर के टर्मिनल से बी वेक्टर पर एक परपेंडिकुलर ड्रॉ किया तो ये जो लेंथ होती है, ये जो लेंथ है ना, इसको एक बार ठीक से बना देते हैं। ये जो लेंथ आएगी बच्चों यहाँ से यहाँ तक की, ठीक है जी, इस लेंथ को क्या बोलते हैं, ये लेंथ कहलाएगी projection of A vector on B vector, और इसकी वैल्यू क्या होगी बच्चों, ए कॉस थीटा। ये आप ट्रिग्नोमेट्री से ऑलरेडी जानते हो ना, एक राइट एंगल ट्रायंगल में एक एंगल एक्यूट एंगल थीटा है और हाइपोटेन्यूज ए है, तो बेस क्या होगा, ए कॉस थीटा होगा, और हाइट क्या होती है, ए साइन थीटा होती है, ठीक है, ये आप ऑलरेडी जानते हैं। चलिए देखते हैं, तो A cos theta is the, uh, value of the length जहां से आपने ए के टर्मिनल से परपेंडिकुलर ड्रॉ किया है। आप यदि दूसरे, दूसरे तरीके से समझें तो एक जैसे मान लीजिए ये दो एरोज हैं, तो यहाँ से आप एक लाइट डालें वर्टिकल एकदम स्ट्रेट, तो ये जो शेडो बनेगी वेक्टर ए की वो इतनी बड़ी बनेगी यदि एग्जैक्टली परपेंडिकुलर लाइट आएगी तो, ठीक है। तो आपको शेडो भी बोल सकते हैं, कुछ लोग तो शेडो, शेडो करके समझाते हैं कि shadow of vector A on vector B, इसे प्रोजेक्शन भी बोल सकते हैं, ठीक है। लेकिन शेडो में क्या है कि यदि आपने एंगल थोड़ा चेंज, चेंज किया तो ये परपेंडिकुलर नहीं रहेगा, फिर चेंज हो जाएगी। तो प्रोजेक्शन का क्या, अ, एक, अ, नेसेसरी रिक्वायरमेंट क्या है कि ये जो लाइट है ये परपेंडिकुलर करनी चाहिए, ठीक है। या फिर आपने एक ए के एंड से बी वेक्टर पर परपेंडिकुलर ड्रॉ कर दिया और दोनों के इनिशियल पॉइंट से इस परपेंडिकुलर के फुट तक की जो लेंथ है वो प्रोजेक्शन ऑफ ए कहलाएगी, ठीक है बच्चों, ये है। तो आपको ये ए कॉस थीटा की वैल्यू निकालनी है in terms of A vector and B vector and using the dot product. ये हमारा टोटल होल कॉन्सेप्ट यही है। तो क्या करना है बच्चों, ए कॉस थीटा की वैल्यू कैसे निकालेंगे हम, देखिए ए कॉस थीटा, इसको मैं यदि बी से मल्टीप्लाई कर दूं तो बी से डिवाइड भी कर सकता हूं, कोई दिक्कत नहीं है। अब ए बी कॉस थीटा आप ऑलरेडी जानते हैं क्या होता है, दोनों वेक्टर्स, दोनों वेक्टर्स का डॉट प्रोडक्ट होता है ए और बी का, डिवाइडेड बाय बी। तो ये वैल्यू क्या बन जाएगी बच्चों, अब since B vector upon magnitude of B vector will give me B cap या unit vector along B direction, तो ए डॉट बी कैप। तो मैंने, मैंने क्या देखा कि जो लेंथ आ रही है या प्रोजेक्शन की जो लेंथ, इस, इस प्रोजेक्ट, इस वेक्टर को बच्चों, ये जो वेक्टर है ना, इसको हम पी वेक्टर भी नाम दे सकते हैं प्रोजेक्शन के हिसाब से, पी वेक्टर, ये जो वेक्टर है ये वेक्टर, ठीक है। यदि इसको ओ बोल दें, इसको ए बोल दें, इसको पॉइंट को बी बोल दें, इस पॉइंट को पी बोल दूं, तो ओ पी वेक्टर, ठीक है, इसको प्रोजेक्शन के हिसाब से पी वेक्टर भी बोलते हैं। तो लेंथ ऑफ ओ पी वेक्टर ठीक है, या लेंथ ऑफ, Projection वेक्टर क्या होगी, A vector dot B cap. इसको आप याद रखेंगे बच्चों, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट रिजल्ट है ये, ठीक है, ये लेंथ, ठीक है जी, ये इंपॉर्टेंट है, इसको आप याद रखेंगे कि what is the projection of any vector A on B vector is क्या होता है, A vector dot B vector, यानी जिसके ऊपर प्रोजेक्शन निकालना है उसका यूनिट वेक्टर, और जिसका प्रोजेक्शन निकालना है, जैसे ए वेक्टर का प्रोजेक्शन निकालना है तो ए वेक्टर कंप्लीट आएगा, डॉट में जो दूसरा वेक्टर है वो यूनिट वेक्टर आएगा, और वो वेक्टर आएगा जिसके ऊपर प्रोजेक्शन निकालना है, तो A vector dot B cap. ठीक है बच्चों, ये इंपॉर्टेंट था, याद रखना। ये क्या देगा, मैग्नीट्यूड देगा। अब आपसे कोई पूछे कि what is projection vector, अच्छा प्रोजेक्शन में भी दो चीज़ें होती हैं, एक तो प्रोजेक्शन की लेंथ और दूसरा प्रोजेक्शन का वेक्टर ओपी। तो कोई वेक्टर पूछ बैठा ओपी वेक्टर, तो आपको पता है कि किसी वेक्टर में हम क्या कर सकते हैं, ओपी की लेंथ इंटू ओपी की डायरेक्शन में यूनिट वेक्टर। ये एक जनरल रूल होता है ना, कोई भी वेक्टर को आप ऐसे लिख सकते हो कि जैसे कि ए वेक्टर लिखना है तो ए वेक्टर क्या होता है, A magnitude into A cap. ठीक है जी, तो इस हिसाब से ओपी वेक्टर क्या होगा, ओपी का मैग्नीट्यूड यानी ये वैल्यू जो कितनी है, A vector dot B cap, ठीक है जी, इंटू, अब ये स्केलर है ना, ये नंबर है, आपको बताया था कि डॉट प्रोडक्ट से हमेशा एक नंबर मिलता है, एक रियल नंबर या एक स्केलर वैल्यू मिलती है। तो A vector dot B cap क्या देगा, एक नंबर देगा मुझे, ठीक है, यानी एक मैग्नीट्यूड होगा, कुछ मैग्नीट्यूड नहीं बोल सकते because magnitude is always positive, scalar is the right word, क्योंकि ए और बी वेक्टर्स का डॉट प्रोडक्ट नेगेटिव भी हो सकता है और पॉजिटिव भी हो सकता है। तो this will give me a real number. और ओपी कैप क्या है, unit vector in the direction of OP which is same as the unit vector in the direction of B vector, यानी कि बी कैप। ठीक है जी, तो प्रोजेक्शन वेक्टर क्या आ गया बच्चों, एक बार इसको मैं ठीक से रीराइट कर देता हूँ। प्रोजेक्शन वेक्टर आ गया A vector dot B cap, ठीक है जी, और बी कैप। इस फॉर्मूले को आप याद रखेंगे तो आपको प्रोजेक्शन में कभी दिक्कत नहीं आने वाली। नेक्स्ट स्लाइड में हम लोग प्रोजेक्शन के ऊपर एक दो क्वेश्चन सॉल्व कर लेते हैं सो that ये कॉन्सेप्ट और अच्छे से क्लियर हो जाएगा। तो आइए बच्चों, प्रोजेक्शन को समझने के बाद ये एक छोटा सा सिंपल सा प्रॉब्लम सॉल्व करेंगे प्रोजेक्शन के ऊपर, ताकि आपको प्रोजेक्शन निकालना एक्चुअली में आ जाए। ठीक है, देखिए पढ़ लीजिए क्वेश्चन को एक बार, वीडियो पॉज कर लीजिए चाहें तो। चलिए, find the projection of the vector A vector given by two i plus three j plus two k on the vector B given by I plus two j plus k. ठीक है, तो ये करना है। तो ए वेक्टर क्या दिया हुआ है, two i plus three j plus two k, ठीक है, ये ए वेक्टर हो गया। और बी वेक्टर क्या दिया हुआ है बच्चों, I plus two J plus K, ठीक है। अब आप लिखेंगे, जैसे मान लीजिए एग्जाम में ये क्वेश्चन आ गया है, क्या लिखेंगे, ये यहाँ लिखेंगे गिवन, है ना, जो डेटा आप, अ, क्वेश्चन से कॉपी करते हैं उसको लिख देते हैं गिवन, ठीक है। फिर लिखते हैं कि, अ, <clears throat> अब निकालना क्या है, find the projection of the vector. अब Projection ऑफ the vector निकालने को बोला गया है, तो आप क्या निकालोगे, प्रोजेक्शन की लेंथ निकालोगे या प्रोजेक्शन वेक्टर निकालोगे, क्या निकालोगे? तो बच्चों आपसे पूछा गया है इस क्वेश्चन में फाइंड दी प्रोजेक्शन। यदि आपको बोलता कि फाइंड दी प्रोजेक्शन वेक्टर, तो आपको प्रोजेक्शन वेक्टर निकाल के देना पड़ता। अभी वो खाली पूछ रहा है कि find the projection of vector this on this. तो इस तरह से जब आपको खाली प्रोजेक्शन लिखेगा तो आपको लेंथ पूछ रहा है वो, ठीक है जी, लेंथ पूछ रहा है ना कि आपसे वेक्टर। यदि आपसे स्पेशली पूछेगा कि find the projection vector of this on this, तो आपको प्रोजेक्शन वेक्टर निकालना है। मैं आपको सॉल्यूशन में दोनों चीज़ें बताऊंगा कि प्रोजेक्शन कैसे निकालेंगे इसी प्रॉब्लम का और प्रोजेक्शन वेक्टर कैसे निकालेंगे। चलिए तो पहले देखते हैं प्रोजेक्शन कैसे निकालेंगे बच्चों, ठीक है। तो we know that, है ना, we know that that projection, ठीक है जी, projection of A vector on B vector is A vector dot B cap, ठीक है, A vector dot B cap. ये अभी हमने जस्ट पिछली जो स्लाइड थी उसमें देखा है ये फॉर्मूला, ठीक है। तो क्या हो जाएगा फिर, ये, ये हो जाएगा A vector dot B vector divided by magnitude of B vector. तो बेसिकली आपको ए डॉट बी करना है और मैग्नीट्यूड ऑफ बी से डिवाइड करना है। और ए और बी की वैल्यू देख लीजिए क्या है, टू थ्री एंड टू। तो एग्जाम में तो आपको पूरा लिखना ही पड़ेगा बच्चों एक बार ना, तो मैं एक बार लिख के दिखा देता हूँ आपको। हालांकि ये बहुत ही सिंपल सी एक्टिविटी है, आप बहुत क्विकली कर सकते हो, क्योंकि आपको मैंने एक ट्रिक बताई है कि, अ, दो वेक्टर्स को डॉट प्रोडक्ट करने के लिए आप उनके आई जे और के करस्पॉन्डिंग कंपोनेंट को डायरेक्टली मल्टीप्लाई करके जोड़ सकते हैं, ठीक है जी। तो कोई बात नहीं, सिंस ये बोर्ड एग्जाम की तैयारी की जा रही है तो आपको थोड़ा सा बोर्ड के हिसाब से धीरे धीरे चलना पड़ेगा। और मैग्नीट्यूड ऑफ बी वेक्टर क्या होगा बच्चों, square root of I component, I X component का स्क्वायर, वाई कंपोनेंट का, एन सबका स्क्वायर करके, हाँ, सम करके स्क्वायर रूट निकालना है। तो ठीक है, one square two square plus one square ये लिखेंगे, ठीक है जी। इसके बाद ये वैल्यू क्या हो जाएगी बच्चों, आई का आई के साथ प्रोडक्ट, तो two plus two plus three two जा सिक्स प्लस टू वन जा टू, सिंपल, डिवाइडेड बाय टू का स्क्वायर फोर प्लस वन वन, तो सिक्स हो गया, अंडर रूट ऑफ सिक्स, तो हो गया ten by root six, ten by under root of six. This is what, this is the लेंथ ऑफ प्रोजेक्शन, हाँ, लेंथ ऑफ प्रोजेक्शन, या इसको खाली प्रोजेक्शन भी बोल सकते हैं, एक ही बात है। लेंथ ऑफ प्रोजेक्शन लिखने की जगह आप यदि प्रोजेक्शन लिखेंगे तो भी चलेगा। अब आपसे यदि पूछता है find the projection vector of this vector on this vector, तो आप क्या करते हैं ना, देखिए क्या करना पड़ता है उस केस में। मान लीजिए मैं हेडिंग डाल देता हूँ Projection Vector, Projection Vector निकालना है आपको ना, तो अब क्या करना पड़ेगा कि जो रिजल्ट आएगा वो वेक्टर होगा। यहाँ क्या था, रिजल्ट जो आया था वो एक स्केलर है, एक वैल्यू है, एक नंबर है, तो ये तो हो गया प्रोजेक्शन। अब प्रोजेक्शन वेक्टर कैसे निकालोगे, तो आप लिखोगे we know that projection vector is given by P vector is equal to A vector dot B cap B cap, यानी जो भी स्केलर वैल्यू निकल के आई है प्रोजेक्शन की उसमें बी कैप और लगाना पड़ेगा। तो ये वैल्यू हो जाएगी टेन बाई रूट, ये वैल्यू कितनी बच्चों, ये है टेन बाई रूट सिक्स, ठीक है जी। और बी कैप, बी कैप क्या होगा, B vector upon mod of B, तो बी वेक्टर क्या है बच्चों, I two I cap plus two J cap, I cap plus two J cap plus K cap, ठीक है जी। This value divided by what, magnitude of B vector, तभी तो बी कैप बनेगा। बी अपॉन बी कैप क्या होता है, देखिए ये क्या होता है, ये होता है B vector divided by B, ठीक है। ये एक छोटी छोटी चीज़ें बच्चों मैं बार बार रिपीट इसलिए करता हूँ कि आपको अच्छे से याद हो जाए। ज-, जितने टाइम में आप मेरा वीडियो देख रहे हो उतने टाइम में आपको ये सारी चीज़ें, बेसिक चीज़ें दिमाग में अच्छे से सेट हो जाएं, सो that आपको लगे कि आपको तो काफ़ी टाइम से प्रैक्टिस है इन चीज़ों की, ठीक है। तो मैं छोटी छोटी चीज़ें रिपीट करता रहता हूँ। I know sometime it becomes too redundant, but practice के लिए ये करना पड़ेगा। मॉड ऑफ बी कितना होगा बच्चों, अंडर रूट ऑफ सिक्स, तो ये वैल्यू क्या बन जाएगी बच्चों, टेन बाई सिक्स यानी कि फाइव बाई थ्री, ठीक है, into I cap plus two J cap plus K cap. तो ये वैल्यू बच्चों क्या देगी आपको, प्रोजेक्शन वेक्टर दे रही है, है ना। जब से आपसे, यदि आपसे पूछा गया कि what is the projection vector, तो ये आंसर आएगा। इस फॉर्मूले को यूज करना है आपको, ये, ये फॉर्मूला है, इसको ये आप याद रखेंगे, ये इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है, ये प्रोजेक्शन वेक्टर के लिए है। और ये फॉर्मूला जो था बच्चों, ये वाला, ये जो फॉर्मूला था ना, ये, ये इसमें ये सिर्फ मैग्नीट्यूड ऑफ प्रोजेक्शन की बात हो रही है। तो magnitude of projection is given by A vector dot B cap और projection vector is given by A vector dot B cap and B cap, क्योंकि प्रोजेक्शन वेक्टर की डायरेक्शन बी के डायरेक्शन के साथ होगी, ठीक है। तो डायरेक्शन लेने के लिए हम क्या करते हैं, सिर्फ यूनिट वेक्टर लेते हैं। यदि यूनिट वेक्टर क्यों लेते हैं, क्योंकि यूनिट वेक्टर का मैग्नीट्यूड वन होता है, तो इसका जो पी वेक्टर का मैग्नीट्यूड है वो अनअफेक्टेड रहेगा, सिर्फ उसको डायरेक्शन मिल जाएगी, इसलिए हम यूनिट वेक्टर लेके चलते हैं। तो बच्चों ये दोनों चीज़ें देख लीजिए आप, प्रोजेक्शन कैसे निकालते हैं और प्रोजेक्शन वेक्टर कैसे निकालते हैं। ऑल्दो इस क्वेश्चन में सिर्फ प्रोजेक्शन पूछा गया है तो आप प्रोजेक्शन लिख के आएंगे, आपको एक्स्ट्रा स्मार्ट बनने की CBSE में बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। लेकिन यदि आपसे प्रोजेक्शन वेक्टर पूछ लिया गया कहीं पर तो आप ये वैल्यू करके आएंगे, ठीक है बच्चों। इन्हें सॉल्व, इन्हें याद रखिए फॉर्मूलेज को, और एक बार आप चाहें तो प्रैक्टिस कर सकते हैं।